हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है संदीप और आप सभी का welcome है नथिंग Impossible के यूट्यूब चैनल पर। आशा करता हूं और उम्मीद भी करता हूं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे और आप सभी की प्रिपरेशन भी बहुत ही अच्छे तरीके से चल रही होगी। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग UGC NET first paper में एग्जाम 2022 और 23 के पॉइंट ऑफ व्यू से 8 जुलाई 2018 से लेकर 25 जून 2019 के बीच में जो ICT के प्रश्न पूछे गए हैं उनको यहाँ पर हम कवर करने वाले हैं और ये हमारा पार्ट वन है। तो इसी प्रकार से मैं आपको चार पार्ट प्रोवाइड करूंगा। इससे पहले वाला जो यूनिट मैंने आपको कंप्लीट कराया था टीचिंग एप्टीट्यूड का, तो उसमें भी मैंने इसी प्रकार से आपको part one, part two, part three, part four करके मैंने चार पार्ट में एक सौ पाँच क्वेश्चन आपको कवर कराए थे। यहाँ पर भी एक सौ पाँच क्वेश्चन आपको मैं कवर कराऊंगा विथ डिटेल्स के साथ और यहाँ से क्वेश्चन आपको अपने एग्जाम में देखने को मिल जाएगा। इसलिए मैं कहता हूँ कि जो प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर होता है उसे आप डिटेल्स के साथ सॉल्व कर जाइए और उन विद्यार्थियों के लिए खास ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है जिन विद्यार्थियों ने किसी कारणवश जो है प्रिपरेशन नहीं किया है, उनके पास चालीस से पैंतालीस दिन है या पचास दिन है और वो चाहते हैं कि एग्जाम में बैठे तो उनके पास कॉन्फिडेंस रहे और क्वेश्चन को वो सॉल्व कर सके, तो उनको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर विथ डिटेल्स के साथ सॉल्व करना होगा, उनको बहुत ज़्यादा उससे फ़ायदा मिलने वाला है। अब देखिए, ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट इसलिए है कि इसको आप चाहो तो प्रैक्टिस सेट की तरह अटेम्प्ट कर सकते हो, चाहो तो आप ऐसे भी देख सकते हो, क्योंकि यहाँ पर मैं क्वेश्चन के बारे में भी बताऊंगा, क्वेश्चन किस प्रकार से आपसे पूछा जा रहा है, इसके साथ साथ आंसर को भी डिस्क्राइब करूंगा, तो बहुत आसानी के साथ सब कुछ आपको समझ में आने वाला है। बस आपको करना क्या है कि वीडियो को स्टार्टिंग से लेके एंड तक देखना है और एंड तक पहुंचते पहुंचते सारा क्वेश्चन आपका अच्छे तरीके से क्लियर हो जाएगा। और इस वीडियो में हम 25 क्वेश्चन को कवर करने का प्रयास करेंगे, वो भी विथ डिटेल्स के साथ। अगर आप चाहोगे तो कम समय में मैं इसे कवर कर सकता हूं, बस क्वेश्चन जो है प्रैक्टिस सेट की तरह अटेम्प्ट कराकर, लेकिन यहाँ पर मैं प्रयास करता हूँ कि क्वेश्चन और आंसर को डिस्क्राइब करूँ ताकि आपको बेहतर तरीके से समझ में आए। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब देखिए, स्क्रीन पे सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, इसमें पूछा जा रहा है कि ICT शब्द पद के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कथन जो है सही है। तो यहाँ पर जो है दो ICT के संदर्भ में यानी इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के संदर्भ में दो कथन दिए गए हैं। दोनों कथन को हमें बड़ा इत्मीनान से पढ़ना है और समझना है, उसके बाद से ही इन चारों विकल्पों में से हमें अपना सही आंसर बताना है। अब ये आपको जवाब भी देना है, ठीक है। कमेंट बॉक्स में हर क्वेश्चन का जवाब देने का प्रयास करिएगा। क्वेश्चन का आंसर गलत होगा कोई बात नहीं है, लेकिन आपको प्रयास जरूर करना है, ठीक है। और वीडियो को पॉज करके आप ज़्यादा से ज़्यादा समय भी ले सकते हैं सोचने के लिए, ताकि आप आंसर सही कर पाएँ। अब देखिए, यहाँ पर पी जो स्टेटमेंट है उसमें बताया जा रहा है कि ICT प्राथमाचारी नाम है जिसका पूरा नाम इंडियन क्लासिकल टेक्नोलॉजी है। अब देखिए यहाँ पर तो आपको ये डायरेक्ट गलत लगेगा क्योंकि आईसीटी का यूनिट भी मैंने आपको जो थ्योरी वाला पार्ट है उसको बहुत ही अच्छे तरीके से कंप्लीट कराया है। तो आप सभी को पता है कि आईसीटी का जो फुल फॉर्म होता है वो इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी होता है। तो ये तो आपका ऐसे ही गलत हो जाता है, बस थोड़ा सा समझना है, आपको आंसर समझ में आ जाएगा। फिर नेक्स्ट क्या है कि आईसीटी के अंतर्गत जो है परिणामी प्राविधिकी सम्मिलित है जिनके अंतर्गत श्रव्य, दृश्य, दूरभाष और कंप्यूटर नेटवर्क एक साथ समान केबलिंग प्रणाली द्वारा संयोजित किए जाते हैं। तो देखिए आपको पता है कि इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के अंतर्गत जो श्रव्य साधन, दृश्य और दूरभाष और कंप्यूटर जैसे उपकरण होते हैं उनको केबलिंग या नेटवर्क जो प्रणाली है उससे क्या किया जाता है, संयोजित करने का प्रयास किया जाता है। जैसे देखिए यहाँ पर बहुत सारा आपको कंप्यूटर दिख रहा है, लैपटॉप दिख रहा है, मोबाइल फ़ोन है, डेस्कटॉप है, इस प्रकार से बहुत सारे यंत्र यहाँ पर आपको दिख रहे होंगे और इंटरनेट के माध्यम से इनको कनेक्ट किया जा सकता है और कोई भी इंफॉर्मेशन एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस तक भेजा जा सकता है। तो आईसीटी में इंफॉर्मेशन को एक स्थान से दूसरे स्थान तक भेजना काफ़ी ज़्यादा आसान है। तो यहाँ पर ये तो स्टेटमेंट आपका पूरी तरीके से राइट हो जाता है। तो यहाँ पर केवल आपका क्यू वाला जो स्टेटमेंट है वो राइट है। तो यहाँ पर चारों विकल्पों में क्यू किस में दिया गया है, तो केवल क्यू आपका बी में दिया गया है। तो केवल क्यू वाला कथन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आप सभी ने इस क्वेश्चन का राइट आंसर कमेंट बॉक्स में बताया। बहुत ही बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं था, लेकिन जब तक आपको क्वेश्चन समझ में नहीं आएगा तब तक आपको क्वेश्चन डिफिकल्ट लगेगा। इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे, इसलिए जो शब्द होते हैं उनके साथ आप फैमिलियर हो पाएंगे और तब वो शब्द आपको ऑड या अजीब नहीं लगेंगे या डिफिकल्ट नहीं लगेंगे और उसके बाद से जो है आप आंसर सही कर पाएंगे। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब देखिए अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर टू। इसमें पूछा जा रहा है कि एक नए लैपटॉप का निर्माण किया गया है जिसका भार कम है और अधिक लघु और तथा अपने पूर्ववर्ती मॉडल की तुलना में कम बिजली का उपयोग उसमें होता है। इसको बनाने में निम्नलिखित में से किस प्रौद्योगिकी का उपयोग किया गया है, यहाँ पर आपको इन चारों विकल्पों में से बताना है। पहला दिया गया ऑप्शन आपको universal serial bus mouse, B है आपका फास्टर रैंडम एक्सेस मेमोरी, और सी है ब्लू रे ड्राइव है, और डी है आपका सॉलिड स्टेट हार्ड ड्राइव। तो किसका यहाँ पर इस्तेमाल किया गया है, किस प्रौद्योगिकी का एक नया लैपटॉप का निर्माण किया जा रहा है जिसका भार कम है और अधिक लघु है तथा अपने जो पूर्ववर्ती मॉडल है यानी पहले का जो उसका मॉडल है और अब का मॉडल है उसमें जो है काफ़ी कम बिजली यहाँ पर खर्च होती है जो नया मॉडल है। तो इसमें किस प्रकार की प्रौद्योगिकी का इस्तेमाल किया गया है, इन चारों विकल्पों में से यही पूछा जा रहा है। अब देखिए यहाँ पर जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका option number D, solid state hard drive, इसको शॉर्ट में एसएसडी भी कहा जाता है। तो इस प्रौद्योगिकी का यहाँ पर इस्तेमाल किया जा रहा है और ज़्यादातर ये लैपटॉप में इस्तेमाल किया जाता है। और ये सेकेंडरी डाटा सोर्स है, ठीक है, सेकेंडरी डाटा इसमें स्टोर किया जाता है, द्वितीय।
स्टोरेज डिवाइस इसे कहते हैं, ये आपको याद रखना। ये प्राइमरी मेमोरी नहीं होती है, ये आपकी सेकेंडरी मेमोरी होती है एसएसडी, ये आपको याद रखना है। और ये जो है हार्ड डिस्क जो आपका होता है उससे काफ़ी ज़्यादा ये फास्ट होता है, ठीक है। तो ये तकनीक काफ़ी ज़्यादा उन्नत है। इसमें मेमोरी का जो डिवाइस होता है बहुत छोटा यहाँ पर बनाया जाता है, जो बहुत ही आसानी के साथ लैपटॉप में फिट हो जाता है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना। अब मैं इसकी इमेज भी आपको दिखा देता हूँ और जो पुरानी मेमोरीज होते थे उसमें किस प्रकार की उसकी साइज कैसे होती थी उनको भी आप देख लीजिए, काफ़ी अच्छा समझ में आएगा आपको। अब देखिए ये आपका जो है एसएसडी है, यानी कि सॉलिड स्टेट हार्ड ड्राइव है, इस प्रकार का होता है और इसके अलग अलग प्राइस होता है। वैसे तो ये आपका चौंसठ जी बी का है और ये आपका सेकेंडरी मेमोरी है, ये आपको याद रखना, ये प्राइमरी मेमोरी नहीं होता है। कभी कोई क्वेश्चन में अगर आपसे पूछ लिया जाए कि एसएसडी किस प्रकार की मेमोरी है, तो ये सेकेंडरी मेमोरी है, इसमें डाटा स्टोर किया जाता है। ये आपका हार्ड डिस्क जो होता है और मेमोरी उनसे काफ़ी ज़्यादा ये फास्ट होता है सेकेंडरी मेमोरी में, ठीक है। तो I hope कि ये आपको समझ में आ गया। अब जो कुछ पुरानी स्टोरेज डिवाइस है उनको भी मैं दिखा देता हूँ। अब यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने गूगल में ओल्ड मेमोरी स्टोरेज डिवाइस के बारे में सर्च किया था, तो यहाँ पर काफ़ी इमेजेस आपको दिख जाएंगे। जैसे यहाँ पर देखिए आपको एक इमेज दिखेगी कि 1956 में किस प्रकार की ये स्टोरेज डिवाइस थी और इसमें केवल पाँच एम बी डेटा स्टोर हो सकता था। लेकिन 2013 में ये देख सकते हैं यहाँ पर चार टी बी, बहुत छोटा सा डिवाइस हाथ में दिख रहा है और चार टी बी यानी चार टेराबाइट के आसपास स्टोरेज इसमें आप रख सकते हैं। तो कितना ज़्यादा तकनीकी विकास यहाँ पर हुआ। अगर मान लीजिए ऐसे स्टोरेज डिवाइस होते तो आप सोच सकते हैं कि कंप्यूटर सिस्टम कितना बड़ा होता था। तो आप मान सकते हैं कि पहले के समय में जो कंप्यूटर सिस्टम होते थे इतने बड़े होने के कारण एक स्टोरेज डिवाइस भी होता था, क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा बड़े होते थे और कम स्टोरेज उसमें स्टोर हो पाता था। लेकिन यहाँ पर कंप्यूटर छोटा होने का कारण कई सारा है कि जो उसमें जो तकनीक का इस्तेमाल किया जाता है, जो सर्किट्स हो गए, जो अन्य डिवाइस हो गए, जो अन्य उपकरण, वो बहुत छोटे बना दिए गए और स्टोरेज डिवाइस यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी छोटा बना दिया गया ताकि वो लैपटॉप में जो स्लिम स्लिम आपके डेस्कटॉप होते हैं उनमें फिट हो जाए और काफ़ी ज़्यादा वो मोटा ना हो। तो I hope कि ये आपको अच्छे तरीके से क्लियर हो गया। उम्मीद करता हूं कि क्वेश्चन आपको अच्छे तरीके से समझ में आया होगा और यहाँ पर ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। और आप सभी ने सही जवाब कमेंट बॉक्स में बताया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर थ्री। देखिए ईमेल से रिलेटेड ये क्वेश्चन है और इस टाइप के क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं और ये भी क्वेश्चन आपका प्रीवियस ईयर का ही है। तो देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित ईमेल फील्ड्स में से स्वामी के स्वामी को संदेश मिलने पर वह कौन से ईमेल पतों को जान सकेगा। यानी कि किसी व्यक्ति को आपने ईमेल भेजा है तो इन सभी ईमेल के जो विकल्प दिए गए इनमें से किस प्रकार के ईमेल पतों को वो जान सकेगा। देखिए यहाँ पर टू दिया गया जिसके द्वारा भेजा गया है ईमेल राम टेस्ट डॉट कॉम और यहाँ पर सी सी यानी कार्बन कॉपी इसको बोला जाता है, मैंने बताया है आपको, Raj test com, Ravi test dot com और फिर उसके बाद बी सी सी होता है ब्लाइंड कार्बन कॉपी, ये है Swami test dot com, Ram test dot com. तो ब्लाइंड कार्बन कॉपी क्या होता है कि अगर मान लीजिए आप ईमेल भेज रहे हैं, किसी व्यक्ति को ईमेल भेज रहे हैं और चाहते हैं कि वही प्रति और वही कॉपी या वही ईमेल जो है किसी और व्यक्ति को भेज दिया जाए और जिस व्यक्ति को मेन रूप से आप भेज रहे हैं उसको पता ना चले, तो आप बी सी सी का इस्तेमाल करते हैं, यानी ब्लाइंड कार्बन कॉपी। ये ऑप्शन आपको मिल जाएगा ईमेल में। तो ये कुछ विकल्प दिए गए हैं और यहाँ पर इन चारों विकल्पों में से आपको राइट आंसर बताना है कि ऑप्शन ए सही है, बी सही है, सी सही है। आप समय लीजिए और सही आंसर बताने का प्रयास करिए, यानी जिसको ईमेल प्राप्त होगा उसे किस तरीके का यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। आ, तो देखिए यहाँ पर जो आपका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, ये आपका राइट आंसर है। Ram at the test dot com जो कि यहाँ पर भेजने वाला व्यक्ति है। फिर उसके बाद से जिसको भेजा गया है राज टेस्ट डॉट कॉम, फिर उसके बाद से रवि टेस्ट डॉट कॉम जो कि यहाँ पर सीसी यानी कार्बन कॉपी। तो केवल ये वाला आपको ईमेल पता चल पाएगा जिस स्वामी को यहाँ पर ईमेल भेजा जा रहा है, और ये जो ब्लाइंड कार्बन कॉपी भेजा जा रहा है किस व्यक्ति को, ये उसको पता नहीं चल पाएगा स्वामी को। तो I hope कि ये आपको क्लियर हो गया। इसके बारे में काफ़ी डिटेल में मैंने आपको ICT का जब यूनिट कंप्लीट कराया था तो उसमें बताया था, और इसके बाद भी नहीं समझ में आएगा तो आप मुझे बताइएगा कमेंट बॉक्स में, वहां पर भी मैं क्लियर करने का प्रयास करूंगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपका है क्वेश्चन नंबर फोर। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि भंडारण के निम्नलिखित इकाइयों को सही क्रम में रखिए, जिसमें पहले लघुत्तम इकाई से प्रारंभ करते हुए ये दीर्घतम हो जाएगा आपका, दीर्घतम इकाई की ओर चलते जाइए। तो यहाँ पर आपको भंडारण की जो इकाइयाँ होती हैं, मेमोरी की जो इकाइयाँ होती हैं वो दी गई हैं। आपको करना क्या है कि जो सबसे कम है, क्रम में सबसे छोटी जो इकाई है उससे स्टार्ट करना और बढ़ते हुए क्रम में आपको आगे ले जाना है। तो इसके बारे में भी मैंने जब थ्योरी वाला पार्ट आपको कराया था ICT में तो उसमें काफ़ी कुछ बताया था। तो I hope कि इसका राइट आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे पाएँ। और देखिए नीचे निम्नलिखित कोट में से अपना उत्तर आपको बताना है कि ऑप्शन ए सही है कि बी सही है या सी सही है या डी सही है। जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो आइए इसे मैं सॉल्व कर देता हूं और आप जो है वीडियो को पॉज करके अपना राइट आंसर बताने का प्रयास जरूर करें। इस तरीके से आपकी बहुत ही अच्छी प्रैक्टिस होगी और उसके बाद से मैं राइट आंसर बता ही रहा हूँ और क्रम भी अच्छे तरीके से समझाऊंगा आपको। देखिए यहाँ पर सबसे पहले जो क्रम में आएगा वो आ जाएगा बीट। मैंने बताया था आपको एक बीट में जो भंडारण है कम से कम एक से जीरो जो है आपका होता है इस प्रकार से, और उसके बाद से बाइट आता है, ठीक है। तो एक बाइट में अगर आपसे पूछा जाए कितना होता है तो वो आठ बीट्स होता है, ये हमेशा आपको याद रखना है। फिर अब बीट पहले क्रम में हो गया, यानी पहले क्रम में क्या है मैं लिखता हुआ चलता हूँ ताकि आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाए। पहले बीट हो जाएगा आपका, फिर आपका यहाँ पर बाइट हो जाएगा, और उसके बाद से नेक्स्ट जो आपका इसमें आता है वो आता है किलो बाइट। बाइट के बाद क्या आता है आपका किलो बाइट, यानी केबी आता है। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ किलो बाइट।
बाइट यहाँ पर हो जाएगा। पेन थोड़ा सा मैं पतला कर लेता हूँ यहाँ पर, हाँ अब ठीक है। अब देखिए सॉरी यहाँ पर मिट गया आपका, बीट था पहले, फिर उसके बाद से बाइट था और उसके बाद से आपका यहाँ पर किलो बाइट हो जाएगा। और जो इसके बाद से क्रम आएगा मेगाबाइट जिसको एमबी कहते हैं, फिर उसके बाद से आता है गीगाबाइट जिसको जीबी कहते हैं, और चौथे नंबर पे आपका आता है टेराबाइट। तो ये क्रम आपका होगा, यहाँ पर मैं लिख के दिखा भी देता हूँ। अब बीट्स आपका हो गया, फिर उसके बाद से बाइट हो गया आपका, फिर उसके बाद से आपका हो जाएगा किलो बाइट केबी जिसको बोलते हैं, किलो बाइट आपका हो गया यहाँ पर। फिर उसके बाद से मेगाबाइट हो जाएगा, मेगाबाइट हो गया आपका। फिर उसके बाद से हो जाएगा आपका गीगाबाइट, गीगा बाइट आपका हो जाएगा। फिर उसके बाद से ये टीबी हो जाएगा, टेराबाइट, यहाँ पे शॉर्ट में लिख देता हूँ, जगह नहीं है, ठीक है। तो ये क्रम आपका राइट हो जाएगा। और मैंने क्या बताया कि एक बीट में जो एक से जीरो तक आप भंडारण कर सकते हैं, और एक बाइट में अगर आपसे पूछ लिया जाए तो वो आपका होता है आठ बीट्स के बराबर होता है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि एक किलो बाइट में कितना होता है तो एक हज़ार चौबीस बाइट होता है, ये भी आपको याद रखना है कितना, एक हज़ार चौबीस आपका होता है बाइट इसमें। फिर अगर एक एमबी में पूछ लिया जाए यानी मेगाबाइट में कितना होता है तो याद आपको रखना है कि एक हज़ार चौबीस किलो बाइट होता है, एक मेगाबाइट बराबर एक हज़ार चौबीस किलो बाइट। फिर उसके बाद से गीगाबाइट आपका आता है, तो गीगाबाइट अगर आपसे पूछ लिया जाए कि एक गीगाबाइट में कितना मेगाबाइट होता है तो एक हज़ार चौबीस एम बी आपका होता है। और उसी प्रकार से टेराबाइट यानी टीबी आपसे पूछ लिया जाए कि एक टेराबाइट में कितना गीगाबाइट होता है तो एक हज़ार चौबीस गीगाबाइट होता है। तो इसे आपको याद रखना है। क्वेश्चन कैसे भी घुमा फिरा के पूछा जाए आपको सही आंसर कमेंट बॉक्स में लगा के आना है। उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर फाइव। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि कंप्यूटर मेमोरी के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा जो है कथन आपका सही हो जाएगा। तो यहाँ पर कुछ स्टेटमेंट्स दिए गए हैं कंप्यूटर मेमोरी के संदर्भ में। सबसे पहले यहाँ पर पी है आपका read only memory volatile memory है, ये स्टेटमेंट्स है। और क्यू दिया गया है random access memory volatile memory है। और आर दिया गया है यहाँ पर सेकेंडरी मेमोरी वोलेटाइल मेमोरी होती है। अब आपको यहाँ पर जो ये चार विकल्प दिए गए हैं ऑप्शन ए, बी, सी और डी, इनमें से ही अपना क्या करना है, आपको राइट आंसर बताने का प्रयास करना है। तो कमेंट बॉक्स में राइट आंसर बताने का प्रयास जरूर करिएगा। देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा आपका। केवल क्यू वाला स्टेटमेंट आपका सही हो जाएगा। कैसे, मैं वो आपको अभी बताता हूँ। देखिए यहाँ पर रीड ओनली मेमोरी जो कि रोम से इंडिकेट किया जाता है, यहाँ पर शॉर्ट में ये वोलेटाइल मेमोरी नहीं होती है। आपको बता दूं कि वोलेटाइल मेमोरी वो होती है जिसको जो है यूजर के द्वारा जो यूज करता है, जैसे कि आप कंप्यूटर यूज कर रहे हैं या लैपटॉप यूज कर रहे हैं तो उसके रैम को आप बढ़ा सकें, जो रीड रैंडम एक्सेस जो मेमोरी होती है उसको आप बढ़ा सकें, वो आपकी वोलेटाइल मेमोरी में होती है। ये आपको याद रखना है। इसलिए रैंडम एक्सेस मेमोरी क्या होती है, आपकी वोलेटाइल मेमोरी होती है, जबकि रोम क्या है, वो वोलेटाइल मेमोरी नहीं होती है। जबकि सेकेंडरी मेमोरी, वोलेटाइल मेमोरी ये तो वैसे भी नहीं होती है, ठीक है। आपका जैसे सेकेंडरी मेमोरी में हार्ड डिस्क हो गया, चिप हो गया, ये सब वोलेटाइल मेमोरी आपका नहीं होता है। तो उम्मीद करता हूँ ये आपको क्लियर हो गया होगा। और कुछ भी यहाँ पर समझ में नहीं आया तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और यहाँ पर कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जिसे आपको याद रखना है। जैसे देखिए, रैम सबसे ज़्यादा उपयोग होने वाली मेमोरी होती है, जो कि आपका रैंडम एक्सेस मेमोरी है। और इसके साथ साथ रैम एक अस्थायी मेमोरी होती है, यानी कि जब भी आपका लैपटॉप या डेस्कटॉप मतलब खरीदते हैं, आप परचेज करते हैं, तो उसमें वो फिक्स होके ही साथ में आता है। ऐसा नहीं कि बाहर से आप उसे बढ़ा सकते हैं, एक्सटेंड कर सकते हैं, वो अलग की बात है, लेकिन उसमें ये फिक्स होके आता है एक स्थायी मेमोरी की तरह। और ये आपको याद रखना है कि अगर विद्युत सप्लाई बंद हो जाती है, यानी बिजली जाना आपके सिस्टम में बंद हो जाएगा, तो जो रैम में संग्रहित डेटा होता है वो क्या हो जाएगा, आपका मिट जाएगा। तो इतना याद रखना है कि रैंडम एक्सेस मेमोरी में जब भी आप कोई सॉफ्टवेयर रन कर रहे हैं या चला रहे हैं, ऑपरेट कर रहे हैं, तो उससे संबंधित जो डेटा होता है वो रैम में आपका जाता है। इसलिए जब भी आप सिस्टम आपका बंद होता है, वैसे ही ये डाटा क्या होता है, इरेज हो जाता है, बिजली सप्लाई बंद होती है। इसके बाद से रैम में जो है सूचना को पढ़ना लिखना तीव्र गति से होता है, ठीक है, क्योंकि ये प्राइमरी मेमोरी होती है। वहीं पर जो रोम आपका होता है, रीड ओनली मेमोरी का जो काम करता है, ये एक नॉन वोलेटाइल मेमोरी का एग्जाम्पल होता है, जिसमें सामान्य यूजर द्वारा कोई बदलाव नहीं किया जा सकता। ये याद रखना है कि रोम में कोई भी जो सामान्य यूजर उपयोग करता है किसी भी प्रकार का बदलाव नहीं कर सकता है। देखिए, मैंने यहाँ पर जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्वेश्चन से बन सकते हैं उसको एक्सप्लेन करने का प्रयास किया। अदरवाइज कुछ भी प्रॉब्लम लग रही, कुछ समझ में नहीं आता है, कुछ लगता है ये टर्म्स गलत हो सकता है, तो आप जरूर मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं क्लियर करने का प्रयास करूंगा। बाकी मैं अपने तरफ से बहुत ही अच्छे तरीके से समझाने का प्रयास कर रहा हूँ। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला देखिए क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स है। इसमें पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किसको द्वितीयक भंडारण का एक रूप नहीं माना जाता है। ये मैंने आपको कई सारा कुछ बताया है कि जो प्राइमरी स्टोरेज डिवाइस होती है और जो सेकेंडरी, ठीक है। तो प्राइमरी में मैंने रैम, रोम सबके बारे में बताया आपको, और उसके बाद से जो आपकी स्टोरेज डिवाइस होती हैं वो आपकी सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस होती है। तो यहाँ पर तो आप डायरेक्ट आंसर कर दोगे क्योंकि ये बहुत ईजी आपके लिए है। रैम क्या है आपका, ये प्राइमरी स्टोरेज डिवाइस होता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन में क्या पूछा गया कि किसको द्वितीयक भंडारण का एक रूप नहीं कहा जा सकता। तो रैम जो है द्वितीयक भंडारण का एक रूप नहीं है, ये प्राइमरी स्टोरेज डिवाइस है, तो ये आपको याद रखना। बाकी फ्लॉपी डिस्क, ऑप्टिकल डिस्क और फ्लैश जो ड्राइव होता है ये आपका द्वितीयक स्टोरेज डिवाइस कर लीजिए या द्वितीयक भंडारण डिवाइस, इस तरीके से आप इसको समझ सकते हैं। तो ये तीनों नाम भी आपको याद रखना है ताकि कंफ्यूज नहीं होना। ये प्राइमरी नहीं है आपका, सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस है। बाकी रैम, रोम ये प्राइमरी स्टोरेज डिवाइस में आता है और एसएसडी भी आपका सेकेंडरी में ही आता है, ये आपको याद रखना है। तो I hope कि आप सभी ने इसका राइट आंसर कमेंट बॉक्स में बहुत ही आसानी के साथ बताया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर सेवन। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी युक्ति टेलीफोन लाइंस पर प्रदत्त को संचारित करने में कंप्यूटर को सक्षम बनाती है। अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चन को थोड़ा सा मैं एक्सप्लेन करता हूँ, इन चारों में से ही आपको अपना राइट आंसर बताना है। अब यहाँ पर पूछा जा रहा है कि कौन सा ऐसा विकल्प है जो टेलीफोन लाइंस पर प्रदत्त को संचारित करने में कंप्यूटर को सक्षम बनाता है। जैसे इंटरनेट के इस्तेमाल के संदर्भ में पूछा जा रहा है कि ऐसा कौन सा यहाँ पर डिवाइस आपको लग रहा है जिसको आप इंटरनेट इस्तेमाल करने के लिए इस्तेमाल करते थे। तो देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, मॉडेम। अब देखिए मॉडेम क्या होता है इसको समझ लीजिए। तो मॉडेम एक हार्डवेयर डिवाइस होता है जो किसी कंप्यूटर नेटवर्क में टेलीफोन लाइन या केबल या सैटेलाइट कनेक्शन पर डेटा भेजने व प्राप्त करने की अनुमति देता है। तो पहले के समय में अगर आपको कंप्यूटर में या फिर लैपटॉप में अगर इंटरनेट इस्तेमाल करना होता था तो आप मॉडेम खरीदते थे और उस मॉडेम में सिम लगाते थे और उसके बाद से इंटरनेट का इस्तेमाल कर पाते हैं। आज तो बहुत आसान हो गया, मोबाइल से अपने सिस्टम को कनेक्ट करते हैं या लैपटॉप को आसानी के साथ इंटरनेट यूज कर पाते थे। लेकिन मॉडेम पहले आया था जिससे हम इंटरनेट का इस्तेमाल करते थे, ठीक है। तो ये वाला आपका जो युक्ति है वो राइट हो जाएगा कंप्यूटर को सक्षम बनाने में। तो I hope कि आप सभी ने option D comment comment box में अपना आंसर बताया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर एट। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि ऐसे समावेशी पद की पहचान कीजिए जिसमें कंपनी के व्यवसाय के संचालन के लिए इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म का उपयोग सम्मिलित होता है। तो यहाँ पर इन चारों विकल्पों में से ऐसा कौन सा विकल्प है जिसमें कंपनी के व्यवसाय के संचालन के लिए इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म का उपयोग किया जाता है। तो I hope कि इसका राइट आंसर आप सभी कमेंट बॉक्स में बहुत ही आसानी के साथ बताएंगे। पहला है ई बिजनेस, दूसरा है ई कॉमर्स और सी है ई मार्केट और डी है ई गवर्नेंस। तो इसमें एक ऐसा विकल्प है जिसका नाम आप बहुत ज़्यादा सुनते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो आपका राइट आंसर है वो है आपका option number B, e commerce website, जिस पे जाकर आप शॉपिंग करते हैं, आपकी ज़रूरत के जो भी सामान होते हैं, कपड़े होते हैं और भी अन्य एक्सेसरीज, उसे आप बाय करते हैं। जैसे कि आपका अमेजोन हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, मिंत्रा हो गया, स्नैपडील डॉट कॉम हो गया, आजियो डॉट कॉम, इस तरीके के जितने भी शॉपिंग साइट्स हैं ये सारी ई कॉमर्स वेबसाइट्स होती हैं। ये एक इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म होती हैं जिसका उपयोग कंपनी के द्वारा व्यवसाय के संचालन के लिए किया जाता है। अब देखिए इसमें कुछ और इंपॉर्टेंट डिटेल्स है, जैसे आपको याद रखना है कि ई कॉमर्स इंटरनेट के माध्यम से व्यापार का संचालन होता है ई कॉमर्स में, ठीक है, जिसमें न केवल खरीदना और बेचना अपितु ग्राहकों के लिए सेवाएं और व्यापार की भागीदारी के साथ सहयोग भी आपका शामिल होता है यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म होता है। तो I hope कि ई कॉमर्स आपको समझ में आ गया। बहुत ही डिफिकल्ट नहीं है, थोड़ा सा आपको समझते हुए चलना है, सब कुछ अच्छे तरीके से समझ में आएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर नाइन। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक शैक्षिक संस्थान के अनुक्षेत्र नाम यानी डोमेन नेम से सामान्यतः संबंध होता है। तो देखिए यहाँ पर चार आपको डोमेन नेम दिया गया है और इसमें पूछा जा रहा है कि जो शैक्षिक संस्थान होते हैं, लाइक आपका जो महाविद्यालय हो गए, कॉलेज हो गए, स्कूल्स हो गए, आ, उनके लिए किस प्रकार का डोमेन इस्तेमाल होता है जब भी वो वेबसाइट बनाते हैं। अपनी वेबसाइट अगर बनाएंगे तो वो किस प्रकार के शैक्षिक जो है अनुक्षेत्र के लिए जो डोमेन नेम परचेज करते हैं वो किस टाइप का होता है। देखिए पहला ओ आर जी है, दूसरा ई डी यू है और यहाँ पर सी है डॉट कॉम है, डी है आपका I N S T. तो ये चारों डोने, डोमेन नेम है। तो इसके बारे में आपको राइट आंसर बताना है कि शैक्षिक संस्थान के लिए किस प्रकार का डोमेन नेम लिया जाता है। अब देखिए डोमेन नेम के बारे में काफ़ी ज़्यादा मैंने बताया कि ये एक वेब पता होता है और इसी पते के माध्यम से जो यूजर होता है आपकी वेबसाइट पे जाता है और उन डाटा को एक्सेस कर पाता है जो कि सर्वर पे अपलोड आपका होता है। तो I hope कि आपको समझ में आ गया। जैसे कि आपका सरनेम होता है, आपका सरनेम कुछ भी हो सकता है, अभिषेक अभिषेक शर्मा हो सकता है, अभिषेक सिंह हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर सरनेम क्या होता है जिससे आप पता चलता है कि आप किस फैमिली से या किस कास्ट इस तरह बिलोंग करते हैं, ठीक है। वैसे सरनेम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं होता है क्योंकि व्यक्ति अपने कर्मों से महान होता है, न कि अपने नाम से महान होता है, ठीक है। उनके कर्म ही होते हैं जिससे कि नाम के गुणगान होते हैं या नाम की पहचान बनती है। तो कर्म महान होता है, न कि आपका नाम महान होता है। लेकिन यहाँ पर आपको समझना है कंप्यूटर के संदर्भ में, ये तो अलग साइड में एग्जाम्पल हो गया। तो ई जो होता है आपका, याद रखना है आपको हमेशा, ये जो डॉट ई डी यू होता है वो शैक्षणिक जो संस्थान होते हैं उनके लिए इस डोमेन नेम का इस्तेमाल होता है वेबसाइट को बनाने के लिए। बाकी जो ओ आर जी होता है, ये जो ऑर्गेनाइजेशन होती हैं, अलग-अलग संस्थान या ऑर्गेनाइजेशन होती हैं, जैसे कि फाउंडेशन अलग-अलग होते हैं जो हेल्पिंग वाला काम करते हैं इस तरीके से, तो वो वेबसाइट का बनाते हैं तो ओ आर जी का इस्तेमाल करते हैं। डॉट कॉम जो होता है आपका कॉमर्शियल होता है, डॉट कॉम काफ़ी ज़्यादा फेमस डोमेन नेम है। फिर उसके बाद से ये जो एक जी ओ वी आपका होता है, ठीक है, जी ओ वी होता है ना इस प्रकार से, जी ओ वी डॉट इन इस तरीके से आता है। ये गवर्नमेंट जो एजेंसी होती है वो इस्तेमाल करती हैं, ठीक है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको भी आपको याद रखना है। तो I hope कि सब कुछ समझ में आया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब देखिए अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर टेन और ये क्वेश्चन आपका फुल फॉर्म वाला है और मैंने आपको बताया कि एक क्वेश्चन फुल फॉर्म से आईसीटी वाले यूनिट में आपको देखने को मिल जाएगा और मैंने काफ़ी जो है फुल फॉर्म से रिलेटेड कंप्यूटर के जो टर्म्स है उसको कराया है। तो यहाँ पर देखिए जो पूछा जा रहा है कि N M E I C T का फुल फॉर्म क्या है, इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है। तो सिंपल सा आपको क्या करना है, वीडियो को पॉज करिए, थोड़ा सा समय लीजिए और अपना राइट आंसर बताने का प्रयास करिए। देखिए ईमानदारी से जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे, मैं तो देख नहीं पा रहा हूँ, लेकिन जितना आप अपने प्रति ईमानदार होते हैं, यानी पढ़ पढ़ाई के दौरान कभी अपने आप को जो है चीट मत करिए कि नहीं अभी मैं पढ़ रहा हूँ, पाँच मिनट पढ़ा आपने, फिर उसके बाद किसी और काम में एंगेज हो गए मोबाइल चलाने में, तो ऐसे एग्जाम नहीं क्रैक होगा। आपको लगातार घंटों घंटों, आप बीच बीच में ब्रेक लीजिए, एक घंटा आपने पढ़ा, पाँच दस मिनट का ब्रेक ले लीजिए, कुछ और काम कर लीजिए, थोड़ा टहल लीजिए, फिर उसके बाद से पढ़ाई करिए। देखिए तकलीफ़ थोड़ी सी होगी पढ़ाई करने में, लेकिन आप ये तकलीफ़ अगर झेल लेते हैं कुछ समय के लिए, छः महीने या साल भर, बारह महीने, तो ये आपको आगे चल के काफ़ी ज़्यादा आराम देगी, ठीक है। तो कोई भी काम करते हैं, कोई भी सफलता प्राप्त करना है तो आपको रास्ते में बहुत सारे रोड़े मिलेंगे, कांटे मिलेंगे, तो तब भी आपको अपने पथ से डगमगाना नहीं, आगे बढ़ते रहना और एक सुनहरा जो है कह लीजिए कि भविष्य कह लीजिए और सुनहरा लक्ष्य या सुनहरी अचीवमेंट जो है सफलता आपका आगे चलकर इंतजार कर रही है। तो थोड़ा सा आप अपने आप को मोटिवेट रखिए। डिमोटिवेशन जो है जाहिर सी बात है हमेशा होता है, लेकिन सेल्फ जो मोटिवेशन है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंस होता है। आप दो मिनट चार्ज हो जाएंगे, किसी ने आपको मोटिवेट कर दिया, लेकिन खुद से मोटिवेट आपको होते रहना अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए। अब देखिए जो इसका फुल फॉर्म हमारा हो जाएगा राइट, वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। यहाँ पर क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा national mission on education through information and communication technology. तो देखिए ये एक प्रकार की योजना है जो कि यहाँ पर भारत सरकार के द्वारा चलाई गई थी। तो याद रखना है कि ये जो योजना है शिक्षा मंत्रालय द्वारा दो हज़ार नौ में जो है प्रस्तावित किया गया था और जिसका उद्देश्य था कि ICT के प्रयोग द्वारा विद्यार्थियों को मुफ्त पाठ्यक्रम सामग्री जो है उपलब्ध कराना था। इस योजना का क्या उद्देश्य था, तो विद्यार्थियों को जो है मुफ्त पाठ्यक्रम सामग्री उपलब्ध कराना था। शिक्षा मंत्रालय के द्वारा दो हज़ार नौ में इस योजना की शुरुआत की गई थी। तो I hope कि ये फुल फॉर्म भी याद हो गया और ये जो मैंने इंपॉर्टेंट डिटेल बताया था वो भी आपको समझ में आ गया। और इसके अंतर्गत Swayam, Swayam Prabha, national digital library of India, virtual lab, ये सारा कुछ इसी मिशन के थ्रू आपको देखने को मिल जाएगा। तो I hope कि ये सब कुछ क्लियर हो गया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर इलेवन। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि किसी कंप्यूटर के मुख्य स्मृति में नौ सौ साठ किलो बाइट्स है, इस स्मृति में निहित बाइट्स की सही संख्या क्या है ये आपको बताना है। अब देखिए यहाँ पर चार विकल्प आपको दिए गए हैं, इन चारों में से ही अपना क्या करना है, आपको राइट आंसर बताने का प्रयास करना है। तो वीडियो को पॉज करके राइट आंसर आज जरूर बताएं। देखिए यहाँ पर जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, नौ सौ साठ गुणते आपका एक हज़ार चौबीस, ये जो है किलोबाइट ये आपका राइट हो जाएगा। अब देखिए हमेशा आपको याद रखना है कि किसी भी कंप्यूटर की मुख्य स्मृति में नौ सौ साठ किलोबाइट आपका होता है और ये मल्टीप्लाई एक हज़ार चौबीस से होगा। जैसे कि अगर एक एम बी से अगर आपसे पूछ लीजिए कि एक एम बी में जो है कितने के बी होता है तो एक हज़ार चौबीस आप बताते हैं। और पूछा जाता है कि एक जीबी में कितना एमबी आपका होता है तो आप इस समय इस तरीके से आप बताते हैं एक हज़ार चौबीस जो है एमबी आपका होता है। तो ये जो एक हज़ार चौबीस होता है वो नौ सौ साठ जो है किलोबाइट, इस तरीके से हमेशा आपको याद रखना है कि किसी कंप्यूटर की जो मुख्य स्मृति होती है वो नौ सौ साठ किलोबाइट होती है और इसी से आपका ये एक हज़ार चौबीस वाला जो सीक्वेंस चलता है, एक हज़ार चौबीस, अ, जो है एम बी है, एक हज़ार चौबीस जो है जी बी है। अगर इस तरीके से जो क्रम मैंने, अ, बीट बाइट इस तरीके से आपको पीछे मैंने बताया, तो हमेशा आपको याद रखना है कि ये जो आपका ऑप्शन सी है क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। ये क्वेश्चन, अ, संभवतः लगता है कि दोबारा पूछा जा सकता है किसी तरीके से घुमा फिरा के, लेकिन आपको सभी क्वेश्चन को और जो मैं आंसर बताता हूँ डिटेल्स के साथ उसे समझते हुए चलना है। और नहीं समझ में कुछ आए तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। ऐसा नहीं कि मैं सब कुछ बेस्ट आपको समझा रहा हूँ, कहीं दिक्कत आपको हो सकती है तो आप उस दिक्कत को मुझे बताएंगे, तब मैं उससे अवगत हो पाऊंगा और उसको क्लियर कर पाऊंगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। देखिए इसमें पूछा गया कि ईमेल में त्वरित पुनः प्राप्ति के लिए संपर्क सूचना संग्रह करने हेतु सुविधाजनक स्थान कौन सा होता है। इन चारों विकल्पों में से पहला है पता पेटिका जिसको एड्रेस बॉक्स बोला जाता है, बी जो है संदेश पेटिका जिसे मैसेज बॉक्स बोला जाता है, और सी है आपका पता पुस्तिका जिसको एड्रेस बुक बोला जाता है, और डी है आपका संदेश पुस्तिका जिसे मैसेज बुक बोला जाता है। सही आंसर क्या है, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, पता पुस्तिका जिसको एड्रेस बुक बोला जाता है। तो ईमेल में त्वरित पुनः प्राप्ति के लिए संपर्क सूचना संग्रह करने हेतु सुविधा, जो सुविधाजनक स्थान होता है वो पता पुस्तिका होता है जिसको इंग्लिश में एड्रेस बुक कहा जाता है। तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा हमारा राइट आंसर। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर थर्टीन। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि एस एम टी पी किसका परिवर्ती, ये फुल फॉर्म है, शुद्ध हिंदी में इस तरीके से दे देता है कि आप कंफ्यूज हो जाओगे कि फुल फॉर्म, लेकिन ये फुल फॉर्म आपका है, इसको इंग्लिश में मैं यहाँ पर लिख देता हूँ एस एम टी पी आपका हो जाएगा। यहाँ पर ये टी पी इसका फुल फॉर्म क्या होता है, इन चारों में से ही आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर बताइए कमेंट बॉक्स में। देखिए इसका जो राइट आंसर हमारा हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी। यहाँ पर क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा सिंपल मेल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल होता है, ये आपको याद रखना है। एम जो एस एम टी पी होता है वो सिंपल मेल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल होता है। आपको याद रखना है कि इसका उपयोग एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस में ईमेल भेजने के लिए किया जाता है। I hope कि ये आपको क्लियर हो गया होगा। फुल फॉर्म आपको याद करना है कंप्यूटर से रिलेटेड ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि एक क्वेश्चन आपको फुल फॉर्म से रिलेटेड यानी पांच क्वेश्चन अगर आईसीटी में पूछे जाते हैं तो एक क्वेश्चन आपको फुल फॉर्म से देखने को मिल जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा फाइल फॉर्मेट वीडियो फाइल का फॉर्मेट नहीं है, यानी इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है कौन सा फॉर्मेट जो है वीडियो फाइल का फॉर्मेट नहीं होता। पहला ए वी आई है, बी है आपका एम ओ वी है, सी है एम पी फोर है और डी है आपका जे पी ई जी। तो अब इन चारों विकल्पों में से आपका राइट आंसर क्या होगा। देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, जो जे पी ई जी होता है वो आपका वीडियो जो फॉर्मेट फाइल होती है उसका ये फाइल नहीं होता है, ये पिक्चर फाइल का फॉर्मेट होता है। यहाँ पर बाकी जो एम पी फोर से आप परिचित हैं, एम पी फोर आपका क्या है, वीडियो फाइल होती है, ये इसका फॉर्मेट होता है। फिर एम ओ भी जो होता है ये भी आपका जो है वीडियो फाइल होती है, और ए वी आई ये भी वीडियो फाइल। इन तीनों को भी आपको याद रखना है, ये सभी वीडियो फाइल होती हैं। अगर ये तीनों भी याद है तो अगर चौथा अगर आपको नहीं पता है तो आप एलिमिनेशन के थ्रू यानी एलिमिनेट करके जो ऑप्शन होते हैं उनको भी आप सही आंसर बता सकते हैं। तो ये तीनों आपके वीडियो फाइल्स होते हैं, याद रखना है। और जो जे पी ई जी होता है वो आपका पिक्चर फाइल, फाइल होता है। तो I hope कि क्वेश्चन आपको क्लियर हुआ होगा और आंसर आप सभी ने कमेंट बॉक्स में सही बताया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 15। देखिए इसमें पूछा जा रहा है निम्नलिखित में से सभी शैक्षणिक उपलब्धियां यथा प्रमाण पत्र आपका हो गया, डिप्लोमा, डिग्री, अंक पत्र इत्यादि का ऑनलाइन स्टोरेज हाउस क्या है। ऑफलाइन स्टोरेज हाउस तो आप खुद हैं, आप फाइलों में जो है अपना अंक पत्र हो गया, डिग्री हो गया, डिप्लोमा हो गया, प्रमाण पत्र, इसको आप ऑफलाइन मोड में रखते हैं। और भी जो डिजिटल कई सारे मोड हैं, जैसे कि आप स्कैन करके उसे गूगल ड्राइव पर भी रखते हैं। लेकिन यहाँ पर इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है कि जो शैक्षणिक उपलब्धियाँ आपकी हैं जीवन भर की, अंक पत्र, प्रमाण पत्र, डिग्री, ये सारा कुछ जो है ऑनलाइन स्टोर के तौर पे आप कहाँ पर रखते हैं या रख सकते हैं। स्वयं है पहला नेशनल डिजिटल लाइब्रेरी, फिर उसके बाद नेशनल एकेडमिक लाइब्रेरी, फिर उसके बाद है नेशनल एकेडमिक डिपॉजिटरी। तो देखिए यहाँ पर आपको हमेशा याद रखना है कि जो आपके अंक पत्र, डिप्लोमा या डिग्री, ये सारा कुछ है उपलब्धि शैक्षिक, तो उनको जो है आप नेशनल एकेडमिक डिपॉजिटरी का जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है उस पे आप रख सकते हैं। आपको याद रखना है कि राष्ट्रीय शैक्षिक डिपॉजिटरी शिक्षा मंत्रालय के तहत भारत सरकार की एक पहल है, यानी ये भारत सरकार के द्वारा एक पहल है जहां पर एक प्लेटफॉर्म बनाया गया है, स्टोरेज हाउस बनाया गया है, जहां पर आप अपने प्रमाण पत्र, डिप्लोमा और डिग्री ये सारा कुछ रख सकते हैं। और ये शैक्षणिक पुरस्कारों का एक डिजिटल डेटाबेस होता है, यानी कि जो भी ये उपलब्धि आपने हासिल की है इसका ये क्या है, डिजिटल डेटाबेस है। हार्ड कॉपी तो आपके पास है और जो संस्थान है उनके पास भी अपना डेटाबेस है। तो I hope कि आपको ये भी क्लियर हो गया होगा। ऑप्शन डी राइट आंसर है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 16। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा हार्डवेयर प्रयोग में लाया जाता है, यानी कि जो प्रथम पीढ़ी के जो कंप्यूटर थे आपके, उसमें हार्डवेयर के रूप में किस जो है किस विकल्प का जो है यहाँ पर उपयोग किया जाता था, यही पूछा जा रहा है। आपको सही आंसर बताना है। क्या ट्रांजिस्टर का इस्तेमाल किया जाता था, वैक्यूम ट्यूब का इस्तेमाल किया जाता था, या वी एल एस आई का इस्तेमाल किया जाता था, डी है इंटीग्रेटेड सर्किट का इस्तेमाल किया जाता था। तो आपको बताना है कि प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर द्वारा इन सभी विकल्पों में से कौन सा हार्डवेयर प्रयोग में लाया जाता था। तो देखिए इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा, वो है आपका option number B, vacuum tube. इसके बारे में भी मैंने बताया, कंप्यूटर वाला जो टॉपिक मैंने आपको कराया था आईसीटी में, तो ये देखिए जो भी मैंने टॉपिक कराया वहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में आपको देखने को मिल रहे हैं। तो मैंने वही टॉपिक आपको कराने का प्रयास किया जहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। वैक्यूम ट्यूब के बारे में भी मैंने आपको बताया है। तो प्रथम पीढ़ी के जो कंप्यूटर होते थे उसमें वैक्यूम ट्यूब का इस्तेमाल होता था। प्रथम पीढ़ी के जो कंप्यूटर होते थे वो आकार में बहुत ही बड़े होते थे और काफ़ी ज़्यादा हीट जनरेट करते थे, यानी गर्मी उनसे निकलती थी। अगर टाइम पीरियड की हम बात कर ले तो 1900, याद रखना है, 1946 से जो है 1959 के बीच में प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर का दौर था, इसके बीच में वो इस्तेमाल होता था। और इस दौरान जो है यूनिवैक जो है इस पीढ़ी का पहला व्यावसायिक कंप्यूटर था, ये भी आपको याद रखना है। क्या? यूनिवैक, यूनी आपका वैक हो जाएगा, नॉम थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है यहाँ पर, यूनिवैक ये आपका हो जाएगा। तो ये इस पीढ़ी का व्यावसायिक पहला कंप्यूटर था, ये भी आपको याद रखना है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये सारा कुछ अच्छे तरीके से क्लियर हो गया। देखिए छोटे-छोटे डिटेल्स मैं यहाँ पर बता रहा हूँ, वो भी आपको याद करते हुए चलना है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 17। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि आंकड़ा संचयन और गणना परिकलन के लिए कंप्यूटर द्वारा प्रयुक्त संख्या प्रणाली कौन सी है। तो I hope कि ये भी आप राइट आंसर बहुत ही आसानी के साथ बता पाएंगे। पहला है बाइनरी, बी है ऑक्टल, सी है डेसिमल और डी है हेक्साडेसिमल। तो इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका बाइनरी। बाइनरी जो सिस्टम होता है या बाइनरी जो संख्या पद्धति है, इसमें 0 और 1 का यहाँ पर इस्तेमाल किया जाता है और कंप्यूटर 0 और 1 की भाषा को समझता है। बाकी तो इसको ट्रांसलेट करके कंपाइलर हो गए, इनको ये जो मशीनी लैंग्वेज है उनको डिजिटल भाषा में या डिजिटल लैंग्वेज में बदलते हैं कंपाइलर। लेकिन आपको हमेशा याद रखना कि कंप्यूटर जो है 0 और 1 की भाषा समझता है। ये आपको याद रखना कि आंकड़ा, कंप्यूटर द्वारा आंकड़ा के संचयन, गणना, परिकलन, ये सारा कुछ जो है अब बाइनरी संख्या पद्धति के अंतर्गत होता है और इसमें 0 और 1 का आपको जिक्र देखने को मिल जाएगा। तो I hope कि ये आपको अच्छे तरीके से क्लियर हो गया और यहाँ पर ऑप्शन ए क्या हो जाएगा, राइट आंसर। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 18। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि रैम पद का क्या अभिप्राय है। तो यहाँ पर रैम के संदर्भ में कुछ विकल्प दिए गए हैं और इन्हीं में से आपको सही आंसर बताना है। पहला है मेमोरी जिसे केवल पढ़ा जा सकता है, बी जो मेमोरी जिसे केवल लिखा है, आ, लिखा ही जा सकता है, और सी है मेमोरी जिसको अस्थायी संग्रह के लिए प्रयोग किया जाता है, और डी है मेमोरी जिसको पढ़ा भी और लिखा भी जा सकता है। अब इन चारों में से ही आपको राइट आंसर अपना जो है बताने का प्रयास करना है। अब देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर डी। यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर, मेमोरी जिसको पढ़ा भी और लिखा भी जा सकता है। तो रैम जो है एक ऐसी मेमोरी होता है जिसको पढ़ा भी और लिखा भी जा सकता है। आप इस तरीके से भी इसे समझ सकते हैं कि कंप्यूटर में वह स्पेस, जब भी आप कोई भी सॉफ्टवेयर ऑपरेट करते हैं या चलाते हैं, काम करते हैं, तो उसका जो डेटा होता है वो उसमें सारा कुछ जाता है। तो ये आपको याद रखना है कि रैम में जो है जो डेटा होता है उसको पढ़ा और लिखा जा सकता है। ठीक है, इसके साथ साथ रैम का फुल फॉर्म आप सभी को पता है, रैंडम एक्सेस मेमोरी होता है। और इसके साथ ही साथ इसमें कई सारे ऐसे इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं जो है जिसको आपको पहले से भी पता होगा और आपको याद करते हुए चलना है। रैम के बारे में भी मैंने ICT वाले यूनिट में काफ़ी डिटेल में आपको बताया है। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो कि मैं पहले भी कई सारे क्वेश्चन में आपको बताया कि ये प्राइमरी मेमोरी का जो है आपका विकल्प है, प्राइमरी मेमोरी के अंतर्गत आता है, रैम है, रोम है और कैश मेमोरी आपका होता है। तो ये सारा कुछ क्या है, प्राइमरी मेमोरी के आपके विकल्प हैं, ये आप इस तरीके से देख सकते हैं। और सेकेंडरी मेमोरी मैंने हार्ड डिस्क आपको बताया, एसएसडी बताया था, फ्लैश ड्राइव होता है, ठीक है। तो ये सारा कुछ जो है आपका सेकेंडरी मेमोरी का स्रोत है। तो I hope कि क्वेश्चन का आंसर आप सभी ने दिया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 19। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि एक वेब पेज की लोकेशन को विनिर्दिष्ट करने वाला पता क्या होता है, इन चारों में से बताना है। देखिए इसके बारे में भी मैंने बताया था जब मैंने आपको सारा टॉपिक ICT में कराया था। तो यहाँ पर I hope कि राइट आंसर आप कमेंट बॉक्स में बताएं। पहला है यूआरएल, बी है आपका डीएनएस, सी है एचटीएमएल और डी है आपका एचटीटीपी। तो सही आंसर क्या है, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। देखिए यहाँ पर राइट आंसर जो हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, यूआरएल जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा और इसका फुल फॉर्म होता है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। तो एक वेब पेज की लोकेशन को विनिर्दिष्ट करने वाला जो पता होता है वो यूआरएल होता है, यूनिवर्सिटी जो यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर होता है, ये आपको याद रखना है। फुल फॉर्म देखिए यहाँ से ये भी बन गया, यूआरएल का फुल फॉर्म पूछेगा तो आपको बताना है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। अब देखिए यह इंटरनेट पर किसी भी वांछित संसाधन को खोजने हेतु उपलब्ध सूचनाओं का पता बताता है तथा उस सूचना के प्रोटोकॉल और डोमेन नेम को भी जो है दर्शाता है, ये आपको याद रखना है। तो यूआरएल के बारे में जो टर्म्स मैंने बताए और जो फुल फॉर्म बताया और ये जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताया उसे आपको याद रखना है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को सॉल्व करिए जितना ज़्यादा हो सकता है, मेरी बात आप मानिए, आपको बहुत ज़्यादा फायदा देखने को मिलेगा। ठीक है, आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 20। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि यूपीआई पर आधारित निम्नलिखित में से कौन सा मोबाइल आईआईटी पेमेंट एप्लीकेशन राष्ट्रीय भुगतान निगम यानी कि एनपीसी के द्वारा विकसित किया गया था, यहाँ पर आपको बताना इन चारों विकल्पों में से। तो देखिए पहला जो है माई जियो भी दिया गया विकल्प, दूसरा है भीम और सी है उमंग और डी है फ़ोन पे। तो इसमें दो विकल्प ऐसे हैं जिसके बारे में आप काफ़ी ज़्यादा जानते होंगे, भीम आई आई होप कि वर्तमान समय में इन एप्लीकेशन का आप ज़्यादातर इस्तेमाल करते हैं, फ़ोन पे हो गया, भीम हो गया, पेटीएम हो गया, ठीक है। तो क्यू आर कोड जो है इसको स्कैन करते हैं, उसके बाद से जो भी अमाउंट होता है आपको दिखा देता है, बीस रुपये भेजना है तो बीस रुपये भेजिए, पचास रुपये, ठीक है। तो स्कैन करके आप पेमेंट बहुत आसानी के साथ कर पाते हैं। लेकिन एनपीसी के द्वारा विकसित किया गया ये पूछा जा रहा है, तो ये आपको याद रखना है कि भीम जो आपका पेमेंट का जो ऑनलाइन पेमेंट वाला प्लेटफॉर्म है, तो ये जो है आपका राष्ट्रीय भुगतान निगम यानी एनपीसी के द्वारा विकसित किया गया है, ठीक है। यूपीआई पर आधारित इन सभी विकल्पों में से कौन सा मोबाइल आईआईटी पेमेंट एप्लीकेशन राष्ट्रीय भुगतान निगम एनपीसी के द्वारा विकसित किया, तो भीम ऐप जो है इसको विकसित किया गया, ये आपको याद रखना है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब देखिए अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 21। इसमें पूछा जा रहा है कि सीपीयू के दो मुख्य अवयव अवयव हैं इन चारों विकल्पों में से, वही आपको बताना है। पहला है कंट्रोल यूनिट और एएलयू, बी है एएलयू और बस, सी है कंट्रोल यूनिट और रजिस्टर, और डी है रजिस्टर और मेन मेमोरी। तो इन चारों विकल्पों में से राइट आंसर क्या है, सीपीयू के दो मुख्य अवयव कौन से हैं इन चारों में से। देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा अब वो है आपका ऑप्शन नंबर ए। यहाँ पर क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा कंट्रोल यूनिट और ए एल यू, ये जो है सीपीयू के दो मुख्य अवयव हैं। याद रखना है आपको कि सीपीयू कंप्यूटर का वह भाग होता है जहां डेटा संबंधी समस्त गणनाएं एवं प्रोसेसिंग आपका होता है, यानी दिमाग आप सीपीयू को कह सकते हैं कंप्यूटर का, तथा उसके परिणाम प्राप्त होते हैं। कंप्यूटर के सभी अवयवों को सीपीयू ही नियंत्रित करता है, यानी कंप्यूटर के जितने भी भाग हैं उनको सीपीयू क्या करता है, कंट्रोल करने का काम करता है। और सीपीयू के मुख्यतः तीन घटक होते हैं। पहला तो आपका एएलयू होता है, जिसका फुल फॉर्म होता है अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, या जो है अंकगणितीय एवं तर्क संबंधी संक्रियाएं करता है। यानी कंप्यूटर में जितनी भी अंकगणितीय और तर्क संबंधी संक्रियाएं होती हैं वो एएलयू के द्वारा होती है, यानी अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट। ठीक है, दूसरा आपका कंट्रोल यूनिट होता है, तो यह कंप्यूटर की नियंत्रण इकाई होती है, यानी नियंत्रण करने वाला काम करता है कंट्रोल यूनिट जो होता है। और तीसरा जो है मेन मेमोरी, और यह कंप्यूटर के मुख्य मेमोरी का इकाई होता है, ये आपको याद रखना है। तो ये तीनों जो है सीपीयू के घटक होते हैं, तीन, A L U, control unit और मेन मेमोरी। I hope कि समझ में आपको अच्छे तरीके से आया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 22। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि वेब पेज के निर्माण हेतु निम्नलिखित में से किसे उपयोग किया जाता है, यहाँ पर आपको बताना है। यानी कि जो वेब पेज आप देखते हैं, जैसे किसी वेबसाइट पे देखते हैं तो आपको पहला जो होम पेज या वेब पेज दिखाई देता है, जो फॉर्मेट खुलता है, तो वो वेब पेज तैयार किया जाता है। वो किस में तैयार किया जाता है, यही आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है। क्या एच टी टी पी में तैयार किया जाता है, यू आर एल में तैयार किया जाता है, या एच टी पी में या एच टी एम एल में तैयार किया जाता है। तो आपको राइट आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है। देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका option number D, H T M L में ये जो वेब पेज होते हैं उसको तैयार किया जाता है, ये आपको याद रखना है। देखिए इसका जो फुल फॉर्म होता है वो होता है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि एच टी एम एल, इंग्लिश में मैं लिख देता हूँ यहाँ पर एच टी एम एल, अगर पूछ लिया जाए कि इसका फुल फॉर्म क्या होता है तो हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, ये आपको याद रखना है। अब देखिए जिस इसका विकास जो है वेब पेज बनाने हेतु जो है किया गया है, हमेशा आपको याद रखना है जो वेबसाइट का वेब पेज होता है उसको ही बनाने के लिए जो है इस एच टी एम एल का डेवलप किया गया है या इसको बनाया गया है। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको याद रखना है कि जो है एच टी एम एल में वेब पेज बनाने हेतु जो है टैग्स का प्रयोग किया जाता है। हमेशा ये छोटा सा आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, लेकिन आपको याद रखना है, अगर पूछा जाए कि एच टी एम एल में वेब पर, वेब पेज जो है बनाने हेतु किसका इस्तेमाल किया जाता है तो टैग्स का प्रयोग किया जाता है, ये आपको हमेशा याद रखना है। I hope कि क्वेश्चन अच्छे से क्लियर हो गया और आंसर भी आप सभी ने सही दिया होगा कमेंट बॉक्स में। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 23। देखिए इसमें पूछा जा रहा है निम्नलिखित में से कौन सा सर्च इंजन है, तो ये काफ़ी इजी आप सभी के लिए है और आप सभी उम्मीद करता हूं कि राइट आंसर बहुत आसानी के साथ बता पाएंगे। फ्लैश दिया गया है, बी फायरबॉक्स है, सी इंटरनेट एक्सप्लोरर है और डी है गूगल। गूगल के नाम से आप सभी परिचित हैं, आप सभी को पता है कि गूगल में आप कोई भी जानकारी सर्च कर सकते हैं। ये एक सर्च इंजन है, इसका अपना डेटाबेस नहीं होता, ये आपको याद रखना है। गूगल जो है सर्च करने का काम करता है, ऐसा नहीं कि जितनी भी जानकारियां आपको मिलती हैं वो गूगल के डेटाबेस में है, ठीक है। तो वो अलग-अलग सर्वर पर होती हैं और इंटरनेट के माध्यम से कनेक्टेड होती हैं और गूगल क्या करता है, उन जानकारियों को सर्च करता है जो कि अलग-अलग वेबसाइटों पे होती हैं और वेबसाइट के अलग-अलग सर्वर होते हैं। तो गूगल क्या है, सर्च इंजन, ये आपको याद रखना। ये 2019 में ये क्वेश्चन पूछा गया था तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो इसकी जगह आपको अलग सर्च इंजन के बारे में भी दे सकता है। जैसे अगर दोबारा से ये क्वेश्चन पूछा जाएगा तो गूगल का मान लीजिए नाम नहीं देगा, वहाँ पर याहू का अगर नाम देता है तो ये भी आपका एक सर्च इंजन होता है, बिंग भी एक आपका सर्च इंजन होता है। तो क्वेश्चन पलट के या कुछ इसमें चेंजेस करके दोबारा पूछ लिया जाएगा, ये आपको याद रखना है। याहू और बिंग भी क्या है, सर्च इंजन है। और इंटरनेट एक्सप्लोरर क्या होता है, ये आपका वेब ब्राउजर है, ठीक है। इसमें मोजिला फायरफॉक्स होता है, गूगल क्रोम है, ये सारा कुछ क्या है, वेब ब्राउजर होता है, ये आपको याद रखना है। तो I hope कि ये सारा कुछ क्लियर हो गया। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब देखिए अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 24। इसमें पूछा जा रहा है कि ज्वाइंट फोटोग्राफी एक्सपर्ट्स ग्रुप का उपयोग किसे कंप्रेस करने के लिए किया जाता है। तो देखिए अगर शॉर्ट में अगर आपको बोलूँगा मैं तो ये आपका जे पी ई जी होता है, जे पी ई और उसके बाद से आपका जी हो जाएगा यहाँ पर। तो ये शॉर्ट नेम हो गया। अगर फुल फॉर्म भी आपसे पूछे तो आपको याद रखना है, ज्वाइंट, जे से ज्वाइंट हो जाएगा, पी से फोटोग्राफी आपका हो जाएगा और ई से एक्सपर्ट हो जाएगा और जी से ग्रुप। तो ज्वाइंट फोटोग्राफी जो है एक्सपर्ट ग्रुप यहाँ पर फुल फॉर्म हो जाएगा जेपीजी का, ठीक है। उपयोग किस कंप्रेस करने के लिए जो है किया जाता है, तो इमेज के लिए। ये आपको पता है कि जेपीजी क्या होता है, इमेज फाइल एक होती है, ठीक है। तो यहाँ पर ये आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और इसकी शुरुआत जो है आपका उन्नीस सौ बानवे में की गई थी, ये भी डेट आपको याद रखना है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 25 और ये वीडियो का हमारा लास्ट क्वेश्चन होगा। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि सूचना प्रौद्योगिकी यानी कि आईटी, आईटी का फुल फॉर्म क्या होता है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का वह उपयोग जिसे समाज की आवश्यकताएं पूरी करने हेतु सरकार की क्षमता में सुधार करने के लिए किया जाता है वो क्या कहलाता है, यहाँ पर आपको बताना है। पहला है ई व्यापार, बी है ई शासन, सी है ई शासन, यहाँ पर ये एक है ई प्रशासन, ठीक है, और डी है आपका ई विपणन। तो इन चारों विकल्पों में से आपको राइट आंसर आपको क्या करना है, कमेंट बॉक्स में बताना है। देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी। यहाँ पर क्या हो जाएगा राइट आंसर, ई शासन आपका हो जाएगा। सूचना प्रौद्योगिकी यानी कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का वह उपयोग जिसे समाज की आवश्यकता पूरी करने हेतु सरकार की क्षमता में सुधार करने के लिए किया जाता है वो ई शासन होता है। यानी कि जो सरकारी कामकाज है उनको इंटरनेट पर शिफ्ट कर दिया गया, ठीक है। पहले जो फिजिकल मोड में काम होता है उनको ऑनलाइन शिफ्ट कर दिया गया। इससे जो है सरकार की कार्य क्षमता में सुधार हुआ और वो ज़्यादातर लोगों तक पहुंच पाएँ और जो सुविधाएं होती हैं सरकारी वो पात्र लोगों तक पहुंचा पाएँ, ठीक है। तो इनके इससे क्या होगा, उनकी क्षमता में सुधार होता है। तो आई ठीक I think कि जो है आपको यहाँ पर क्लियर हो गया ऑप्शन सी कैसे आपका राइट आंसर हो जाएगा। जैसे कि कोई भी सरकारी वेबसाइट है और उस पर आपको रजिस्ट्रेशन करना हो, ऑनलाइन पंजीकरण करना हो, तो वो आपका ऑनलाइन हो जाता है। पहले क्या होता था कि जाइए उस दफ्तर से फॉर्म लेकर आइए, फॉर्म भरिए और फिर सबमिट करिए, बहुत ज़्यादा चक्कर आपको ऑफिस का काटना होता था। तो यहाँ पर ये सारा कुछ ऑनलाइन शिफ्ट हो गया, जिससे सारा कुछ आसान यहाँ पर हो चुका है। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन भी आपको अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा और ये वीडियो हमारा यहाँ पर कंप्लीट होता है। मैंने आपको ऊपर बताया था कि इस वीडियो में हम 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर करने वाले हैं ICT के। कब से कब तक के क्वेश्चन मैंने आपको कराए यहाँ पर 8 जुलाई से लेकर 2000 मतलब 8 जुलाई 2018 से लेकर 25 जून 2019 के बीच में जो क्वेश्चन ICT के पूछे गए हैं उनको मैंने काफ़ी डिटेल में मैंने कवर कराया। अगर यहाँ से मॉडिफाई होके भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो उम्मीद करता हूँ कि आप सभी बहुत ही अच्छे तरीके से उसका आंसर दे पाएँ। इसके साथ ही साथ मैं आपसे हमले रिक्वेस्ट करता हूँ, बहुत ही कम समय है, ज़्यादा से ज़्यादा आप जो है यहाँ पर स्टडी करिए या क्वेश्चन की प्रैक्टिस करिए, ठीक है। Paper 1 में क्वेश्चन को जो है डिटेल्स के साथ अगर आप सॉल्व करते हैं तो आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा, ये भरोसा रखिए मेरा। जो डिटेल्स होता है कम से कम 10 लाइन में डिटेल्स क्वेश्चन का दिया जाता है, तो अगर उस तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं तो Paper 1 में भी अच्छा स्कोर आप कर सकते हैं, क्योंकि कुछ यूनिट ऐसे होते हैं जिनसे तो आप डायरेक्ट क्वेश्चन बना सकते हैं, बस थोड़ा सा अंकों में परिवर्तन या कुछ कॉन्सेप्ट में परिवर्तन देखने को मिल जाएगा, लेकिन सॉल्व करने का फॉर्मेट सेम होगा जैसा कि प्रीवियस ईयर में आपने किया होगा। जैसे डीआई है, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन है, गणितीय तर्क अभिवृत्ति वाला सेक्शन हो गया, तो ऐसे कई सारे यूनिट हैं जिनको आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर से आसानी के साथ बना सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि वीडियो का सेशन आप सभी को अच्छा लगा होगा और जो कुछ भी मैंने बताया वो आपको अच्छे तरीके से समझ में आया। ये मुझे कैसे पता चलेगा, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि वीडियो का सेशन कैसा लगा। कमेंट बहुत ही कम करते हैं आप, फीडबैक दीजिए, जो भी नेगेटिव फीडबैक है उसके लिए भी आपका welcome है। बहुत ही दिल से मैं आपका स्वागत करता हूं कि जो नेगेटिव फीडबैक है, हेल्दी फीडबैक कि ये कंटेंट सही नहीं है, यहाँ पर ये पॉइंट गलत है, आपको इसमें सुधार है, ऐसे तरीके से आप बता सकते हैं। मैं अगले वीडियो में इसे और इन्हेंस करने का और बेहतर करने का प्रयास करूंगा, क्योंकि मैं भी डेली कुछ ना कुछ लर्निंग करता हूं, मैं भी कुछ ना कुछ सीखता रहता हूं। तो अगर कुछ कमी लगती है वीडियो के सेशन में तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं और अपना सपोर्ट जो है मुझे ज़रूर दीजिएगा। लाइक करके आप सपोर्ट कर सकते हैं, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है, एक दिन में बहुत सारे वीडियो बनाई जा सकती है, ठीक है। लेकिन मेरा प्रयास यही रहता है कि क्वालिटी कंटेंट या क्वालिटी वीडियो आपको दिया जाए। ऐसा नहीं कि भर भर के डेली दिन में 4 बार 5 बार एग्जाम अपडेट, वो अपडेट, ये ये सारा पॉसिबल नहीं है। जो लगता है इन्फॉर्मेशन देने लायक है मैं वो इन्फॉर्मेशन आप सभी को दे देता हूँ, ऐसा नहीं कि दिन भर आपको अपडेट देता हूँ। तो आप अगर चैनल पर नए हैं और चाहते हैं अच्छे तरीके से प्रिपरेशन करना तो आप इस चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, यानी कि सब्सक्राइब कर सकते हैं।
और सब्सक्राइब करने के बाद आपको करना है क्या, सिंपली ये जो बेल आइकन का बटन होता है उसको आपको प्रेस कर लेना है। आपको इस चैनल पे जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड की जाती है, चाहे जॉब रिलेटेड है, एग्जाम अपडेट है या प्रिपरेशन से रिलेटेड है, चाहे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से रिलेटेड है, ये सारी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको बहुत ही आसानी के साथ प्राप्त हो जाएगी और आप वीडियो को मिस नहीं कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बस इतना ही। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।